तो आपको बाच्ची चल रही थी अबासितिकी के साथ आपको भरशाना उन पर कि आपके साथ जाएंगे और आज उन्होंने जो है अभी EMC अपना गॉंग्रेस और लेप को सपोर्ट दिया है तो आप चीज पूरे माहर में कहाँ देश्ट हैं सर मायम और आपको क्या शेर है मैकेला ही चलाता जानिवी मन्जिल लोग आते गए कारवा बनता गया इस पर इसका आपके सवाल का इस पर जवाब इतना ही है और दूसरा यह है कि इस पर में एक मुद्व वक्त पर मैं इसका जवाब दोंगा अचा तो कर अदकिन आपके क्या बाच्चित चलुई ह क्या हो रहा है माते हैं बता हूँगा आपको तफसील से बता हूँगा थोड़ा सही वक्त मेडिया रिपोर्स यह हैं कि अबास सब्सक्राइब के साथ जवाब दे सकते हैं तो सब आपके सामने हर चीज है तो इस सवाल करना ये बेमाने है आप तो देख चुके हैं सब अर जहां तक मुझे कुछ कहना है इस बारे में मैं एक अप्रोप्राइट टाइम पर सो बताऊंगा तर प्रैमेर से नरें नमोदी ने आज वाक्सिन लिया है पहला वाक्सिन आ देखिए देश में सबको कोरोना वाइरस से बचने के लिए वैक्सिन लेना जुरूरी है और चाहे वो कोवी शील्ड हो या कोवी वैक्सिन हो परदान मंत्री ने लिया और लेकर देश को ये बताया कि सबको वैक्सिन लेना है मेरा मोडी सरकार से एक सवाल है कि जर्मनी में जर्मनी की सरकार ने ये कहा है कि जो कोवी शील्ड है जिसको आक्सफ़र्ड एस्टराजनेका बनाती है और जिसका एक्तियार उन्होंने यहां पर सीरम को दिया है तो जर्मनी में और उनका जो पब्लिश डेटा है वैक्सिन साइट पर एस्टराजनेका का वह कहता है कि वह वैक्सिन अठारा से सिक्स्टी फोर येर्ज के लोगों के लिए अच्छा है सिक्स्टी फोर के ऊपर जो लोगों के लिए उतना एफेक्टिव नहीं है तो हम मोडी सरकार से पुछना चाते हैं क्या ये बात सच है कि एस्टराजेनेका का जो कोवी शील्ड वैक्सीन है जर्मन सरकार ये कह रही है कि एटीन और सिक्स्टी फॉर यर्स के लिए अच्छा है उसके उपर के लोगों के लिए एफेक्टिव नहीं और आज इतिफाख भ गा ये वैक्सीन लेना पड़ेगा मगर सरकार समयय है उस बात का मुतालिबा करते हैं कि जरा इसका ये जो अक्रिशन को दूर कर दे रहला वैक्सीन तो लेना है और मैं उमीद करता हूं कि हर घरीब अवाम तक ये वैक्सीन सरकार उनको पहुंचाएगी और क्योंकि आज भी लोगों की मौत हो रही है, जन्ता परेशान है, खास तोर से भारत के तीन-चार स्टेट्स में फिर से तुड़ा केसल बड़े हैं, इस पर मुझे इतना ही कहना है तर्ट अंदार वाले के क्या आप जो मौझूदा अभी आप प्रयार कर वे ते या बाकित कर वे ते जो मौझूदा इसे क्या पुड़ा साइड डिसापॉइंट हुए हैं? नहीं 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 देखिए, मैं कभी भी नाउमीद नहीं होता हूँ, और हमेशा मैं उमीद रखता हूँ, अल्ला से, और एक पॉजिटिव आउट लुक रखना चाहिए, नाउमीद ही क्यों होना चाहिए, नाउमीद होने की जुरत ही नहीं है, उमीद पर दुनिया खाये में उशिश करते रहेंगे ऐसा कोई बात ही नहीं है तो पूरे मुझे को अपके स्टेटमेंट नहीं नहीं कि आपके स्टेटमेंट करके मुलने हैं किया वे उनकर को नहीं है किया वैस किह दूर के क्या उनकर का इम ही वहाख भुल्कर जाइए खुले आरी इव थो बोलेंगे ना कि अरे क्या अरे कि जट्विच का कहा है वाई कोई डिच मिश नहीं है कोई बाती निए इस बार में बारान। सभी वखत पर बोलूगा तफसील बताओंगा पुरी तरह नाराज हों के सर इतना मेहनत की इतना वरुसा की अबास की अरे नाराज क्या है देखिए हम गुजराद के गुजराद में हम सिर्फ मेहनत किये वहां पर हमारे साथ कॉर्पेटर रहमदाबाद में जीते हैं अब हमक हैं राजिस्थान के बारे में राजिस्थान में पार्टी को इस्टैबलिश करने का वह भी करेंगे बात करेंगे उतर परदेश के चुनाव के लिए हम मेहनत कर रहे हैं मैं चौदा इस महीने में उत्रोला जाओंगा मैं राजबर सहाब शूपाल सहाब से मेरी बाचीत होन announcement कर चुके हैं तो हमारा काम चल रहा है चोटरों बिल्कुल जाएंगे आप फिकर मत करिए बताएंगे आपको तफसील से बंगाल के अपर आपको बताएंगे आपके दोस्त राहुल गांदी ने पिये मोजी की सुना अंगरे जो दिखी अरे भाई मेरा तो कोई दोस्त ही नहीं है मैं तो लैला हूँ बहुत चाने वाले हैं अब आप खाम खाम हरे को हमारा दोस्त बना देते हैं यह आपको बड़ी आदत है आपको के दोस्त बनाने की अब दुश्मन भी कभी बना दीजिए नहीं मालूट नहीं देखिए तिवारी सहाब जल से जल एक सही वकद पर तफसील आपको बताएंगे पूरा अरे आप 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 आपको जो समझना आप समझ लो मेरे जो समझने हो मेरे दिमाग में मैं बताऊंगा आपको बारा लोग आते गए कारवा बनता गया कोई लोग आ रहे हैं नहीं मैं अके बहुंद इकला चलो तो वहीं से निकला नहीं पर आप बराबर एबराबर बताएंगे आप तो बोली बटाव आप नहीं इस पर वाक्टिन ऑच्वाट लोग उस पे कार्टिक भी आप इस कार्ट हो ग क्यों ने लेंगे क्यों ने लेंगे क्यों ने लेंगे समय तो सबसक है मैं तो पहले से कह रहा हूं कि यह वैक्सीन को आप वो कर दो सरकार को देना चाहिए मैं यह कह रहा हूं कि वो वैक्सीन हर एक को लेना है जिसका स्टेश तरीके पूरे ट्राइल्स हो चुके हैं और यह वैक्सीन जुरूरी हम तमाम के लिए अपनी जान को बचाने के लिए और खास तोर से जो एल्डरली स्टेट्समन है ओवर सिस्टी फाइव यर्स जिसको हम करते हैं हमारे बुघ्रोग उन बुझरों की जान बचाना जरूरी है कि यूंकि यज के लिहास से को मॉर्वड़िटी हो जगती है उनको एच के लिहास से उनको यह वायरस उन पे टाक कर सकता है तो उन पे खत्रा है तो जितने बुजरूग है 55 साल पे उपर के पहले उनको लेना चाहिए और अच्छी चीज़ है बिलकुल लेना चाहिए तो तो यह वाक्सिनेशन जाप को ड्राइब को आप पॉल्टिसाइज कर रहे हैं मैं कहा कर रहा हूं मैं तो बोरो ना आप बुजरुग कहते हैं तो बुजरुग लोगों को लेना जुरूरी है बहुत जुरूरी है बुजरुगों को इम्मुनिटी लेवल कम होता है ना उनका बलके पूरे देश की 137 को जनता को जिसमें अगर 18 साल से कव्मार वालों निकाल देंगे तो उन सब को दिलना है बहुत है चीज़ है मैं तो एंकरेज करोगा लेने के लिए हैं मैं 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 आपको सवाल यह मैं सरकार से सवाल उठा रहा हूं कि English Media के Times of India के रिपोर्ट है आप ही का sister organization है जिसके लिए आप काम करते हैं जिससे आपको तनखा मिलती है उन्होंने अख़बार में एक box item बना कर news डाली है अब मैं तो expert नहीं हूँ उसमें अंग्रेजी पढ़के सुना दूँ आपको क्या लिखा उसमें सुन लिजिए German states want unused extra wax for younger people उसमें लिखावा है के several German states called on Sunday for unused AstraZeneca coronavirus vaccine to be given to younger people as worries about side effects and efficacy as well as recommendation it be used only for under 65 have meant low take up of available doses the German health ministry said this week it had administered only 15% of the AstraZeneca shot it has available elderly people are first in line to vaccinated to be vaccinated but Germany has recommended that the AstraZeneca vaccine be given only to people age 18 to 64 report यह आप लोग क्यारी कर रहे हैं अब आप मेरे को क्यों इल्जाम लगा रहे हैं आप भी प्रोटिसेस करेंगे उसको दालके मैं से विए पूछना चाहरा हूं कि पधान मंत्री भी आज भारत बायाटेक का वह वैक्सीन लिए हैं तो सरकार को छाए् क्लारिफ़ाइ कर दीजिए वैक्सीन तो सब को लेना है जान बचाने का इसमें कोई प्राक। मैं सबको बोलूँंगा के फ्ली वैक्सीन लीजी और खास particulate जो पैंसाठ साल के उपर के जो हमारे वजरूग हैं अन सब को जाके लेने का और उसके बाद जो है मैं तो परदानमंत्री से अपील करूंगा कि परदानमंत्री से मेरी गुजारिश है कि जितने मीडिया के लोग खास तोर से जो कैमरमेन हैं जो फील्ड के रिपोर्टर्स हैं मेरी परदानमंत्री से गुजारिश है कि एक स्पेशल ड्र कि आइन भी मिनिस्टर प्रकाश जाडेकर साब को चाहिए कि वो डिल्ली में वो खुद भी लें और तमाम मीडिया के लोगों को बला के सब को वैक्सिन लगा है सब्सक्राइब कोई काम करने के लिए चल सकता है ऐसा लगता है तिवारी साब आप टी-एम-सी के लोगों से टच में है चलिए सर ओके टाइब है तो तमिल नाडू में हम बराबर एलेक्शन लडएंगे पांच साल पहले भी हम एलेक्शन लडए थे आप वानियम बारी से और और एक दो तीन जगा से हम वर्खाबला किये थे वानियम बारी में टेमल नाडूमार यू उनिड काम कर रहा है इन्शाला डेफिनेटली टेमल नाडूमें हम एलेक्शन लडएंगे हमारे लोग महां पर काम भी कर रहे हैं, इलक्षन लड़ेंगे ट्रमलना लोगा, क्यों ने जाएंगे, अरे, बराबर जाएंगे, आपको बताओ ना तिवारे साब में, आप से कंसर्ट कर लेंगे, क्योंकि आप आफर लाएंगे, टीमसी से, बात कर लेंगे, अपकी स्टार् और हमारी पार्टी अपना एक सियासी सफर जिसका आगाज नाइंटीन फिर्टी सेवन में महरूम फकरे मिल्लत अले और रहमार और उनके सातियों ने किया था, आज अलहम जलिल्ला मंदले से एक ताखत और मौफ रखती है, और जो हमारे मुजरुगों ने जो खुर्बानि दी, जो पून पसीना बहाया, जेल की सोहवतें और मसाहिव और मुश्किलात का सामना किया, आज नहीं की खुर्बानी और मेहनत की वज़े से आज मंदले से इस मुकाम को पहुंची है, तो यकीनन हम न तमाम हमारे मरूम खायदीन को, हमारे जो जो सिम्मेदारान जो आज दुनिया मनी, उन सब को खराज यकीदत पेश करेंगे, उनको याद करेंगे, ताकि उन तमाम लोगों की महनत, फुर्बानी और उनके जो जो मीदें थी, हम उसको बुरा कर सकें, और उसका तरीख है की है कि हम लोग और जदा महनत करें, इخलास पैदा करें, और मजलिस के पैगाम को अवाम तक ले कर जाएं, और खास तोर से गरीब अवाम के दर्मियान में रहे कर, उनके इनसाफ का, उनके फूफ का मतालबा करें, और उस पर अमल भी करें, तो कल इंशाललह ताला, दारुसलाम में सुबा साड़े दस बजे, पहले पर्चम कशाई होगी, और प मजलिस के दिम्हदारों के लिए एक फखर का दिन भी है, और एकिनें यह तमाम मजलिस के जिम्हदारान, मुहिबान मजलिस कल दारुसलाम में जमा होंगे, और हम अपने जमाद के पैगाम को, और जमाद की महनत और जिससाजूब कर बी करें, तो इस पर कोई बास चीत नही कुई खुरेशी साथ इस पर कोई बात चीज नहीं है पार्टी में हमको बैठके बात करना है एक लाया मलताय करके आपको बताइए